किसान साथियों, अभी लगभग 15-20 दिन पहले मैं राजस्थान में गया था एक फार्म पर, और वहाँ पर उन्होंने मौसमी का बाग लगाया हुआ था और नींबू का बाग था। सबसे बड़ी समस्या वहाँ पर मैंने देखी शूट्स की। जब मैंने उसको देखा तो ये पता चला कि इसमें सही तरीके से शूट्स का प्रबंधन नहीं हुआ, जो शुरुआती देखभाल का एक मुख्य हिस्सा है। नींबू में शूट्स अलग तरह की होती है और मौसमी में अलग तरह की होती है। आपको याद होगा कि एक वीडियो में मैंने नींबू की शूट्स बताई थी और ये शूट्स क्यों काटनी चाहिए ये भी बताया था। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि जो मौसमी के छोटे पौधे होते हैं, कहीं आप इस सोच में तो नहीं है कि मेरे पौधे बहुत अच्छे बढ़ रहे हैं और वो उन शूट्स के कारण हो, क्योंकि शूट्स जो हैं वो बहुत अधिक तेजी से बढ़ती हैं और कभी-कभी ऐसा लगता है किसान को कि ये पौधा मेरा बहुत अच्छा बढ़ रहा है, जबकि वो सारा शूट्स होती हैं और जो मुख्य पौधा होता है उसकी बढ़वार कम हो जाती है। आइए आज मैं इसमें आपको ये सब चीज़ें बताऊंगा। पहला ये है कि शूट्स जो है, आपको ये ध्यान रखना है कि मौसमी का ये पौधा देखिए, मेरा मौसमी का ये ग्राफ्टेड पौधा है और इसमें ध्यान से देखिए कि एक ये नीचे जड़ में से शूट्स निकली है। आप अगर इसे बहुत ध्यान से देखेंगे तो इसमें कई अंतर नजर आएंगे। पहला अंतर ये होगा कि ये एक तरह से तिकोना है, जैसे कहते हैं ट्रायंगल है बना हुआ, त्रिभुज का आकार का है। हाँ,
एक ही साइड रख के
हाँ, ये गोल नहीं है। ये देखिए, ये तीन प्रकार से चपटा है, इसे हम ये कह सकते हैं कि ये बिल्कुल भी गोल नहीं है। ये हुआ पहला कारण। दूसरा ये है कि एक शूट्स आपका जमीन से निकलता है। अब मैं इसे क्या करता हूँ, जो जमीन से निकलते हैं, जो रूट स्टॉक में से निकलते हैं, उसको हम काट देते हैं। अब इसको ध्यान से देखिए, ये एक तरह से गोल नहीं है और त्रिभुजाकार है, मतलब ट्रायंगल की शेप में है। ये हुई पहली पहचान इसकी। दूसरी ये हुई कि इसका रंग देखिए आप इससे, ये इसकी ओरिजिनल टहनी है ये वाली, और रंग देखिए कितना फर्क है दोनों में। ये देखिए, ये बहुत गहरा है और ये कम गहरा है। ये हुई इसकी दूसरी पहचान। तीसरी, इसके पत्ते देखिए बिल्कुल अलग होंगे, इससे बड़े-बड़े पत्ते होंगे। कुछ में तो ये देखिए, एक ये है सूट, ये वाला देखिए कितना बड़ा पत्ता है। अगर मैं इसको दिखाऊं तो एक तो ये सूट निकली नीचे से रूट स्टॉक में से, एक यहां से निकली, देखिए ये निकली है यहां से।
और अगर आप इसे शुरुआती रूप में, ये जो निकली थी यहाँ से, ये भी चपटी है, मैं इसे काट कर दिखाता हूँ, अगर इसे नहीं हटाएंगे तो थोड़े दिनों में आपका पौधा जो है ना एक्चुअली में ये बन जाएगा, shoots वाला बन जाएगा। ये देखिए धीरे धीरे ये गोल सा आकार भी लेने लगती है। देखिए अगर यहाँ से आप इसको देखें बहुत अच्छी तरह से, ये देखें ये हल्का सा गोल सा बन गया और अभी ये इस तरह से है। अगर आप इसे समय पर नहीं काटेंगे तो बाद में ये आपको बहुत मुश्किल हो जाएगा, कठिन हो जाएगा इसके पहचान करना। ये देखिए अब मैं कुछ shoots काटता हूँ इसमें से, ये देखिए एक ये वाली मैंने काट दी, अब ये पौधा लगभग मेरा ठीक हो गया। एक shoots और है, ये यहाँ पर है इसमें, ये देखिए ये भी इसी तरह की है, ये, ये मैंने काट दी इसमें। ध्यान ये रखना है इस पौधे में ये चीजें देखिए कि मैंने चार shoots निकाली हैं, छोटा सा पौधा है, ये देखिए चार shoots निकाले हैं, एक यहाँ से निकाली है, एक यहाँ से निकाली है, एक यहाँ से निकाली है, एक यहाँ से निकाली है। ये पौधा ये देखिए कितना सुंदर पत्तियां हैं इसकी, छोटी हैं और टहनी सी गोल है। अब इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा रस्सी की सहायता से इसको इस प्रकार कर देंगे। किसान साथियों, ये जो shoots होती हैं अगर ये चलने लगे सबसे अधिक भोजन लेती हैं, जितने भी न्यूट्रिएंट्स और भोजन होंगे वो सब ये ले जाएंगे और जो मुख्य पौधा होगा वो आपका कम बढ़ेगा। इसलिए शुरू के एक साल आपको बहुत अधिक देखभाल करनी है। कहीं ऐसा ना हो कि ये जड़ वाली तो सूट आप पहचान लेंगे, ऊपर वाली नहीं पहचान पाएंगे और उनमें आपके पौधे में आधे से अधिक shoots होंगी और फिर दोष देंगे आप कि नहीं ये वैरायटी बढ़िया नहीं है, इस पर फल उतना नहीं आता है। दूसरा इसमें क्या ध्यान रखना है, आप देखिए मैंने थोड़ा ऊंचा बनाया हुआ है। मेरे यहाँ की ज़मीन में नमी है, जो उत्तर भारत का क्षेत्र है, ये जो, अ, अ, यूपी वाला है, यहाँ जितने भी सिट्रस के पौधे आप लगाएंगे केवल एक ध्यान रखें कि शुरू से ही कुछ हिस्सा ऊंचा होना चाहिए, यहाँ पर कम से कम छः से आठ इंच और पानी यहाँ पर हो। मैंने इसमें मटर बुआ दी है। ये मेरे एक्सपेरिमेंटल प्लांट हैं जो मैंने सितंबर में लगाए थे और ये बहुत अच्छे चल रहे हैं। कई प्रकार की वैरायटी हैं इसमें, Alemow रूट स्टॉक है, इसमें new seller मौसमी है, हेमलाइन मौसमी है, कई तरह की मौसमी है इसमें, जो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। अगर आपकी सूट चल गई, तो आपको इतना नुकसान होगा बाद में कि आपको पेड़ उखाड़ कर दूसरे लगाने के अलावा कोई भी चारा नहीं होगा। इसका एक जो मेरे को परिणाम मिला है, मैंने देखा है कि मेरे इलाके में एक आदमी का मैंने बाग देखा, मैंने देखा वो कह रहा जी मौसमी यहाँ पर सफल नहीं है। मैं भी हतप्रभ रह गया, ठीक है चलो देखते हैं। एक भाई कहता है कि जी मौसमी मेरी तीन साल की में इतने अच्छे फल आए हैं, ये देखिए, और उसने ये new seller मौसमी लगाई थी और कोई भी इसमें Alemow नहीं था, वो इसका rough lemon पता, कहता है जी मुझे नहीं पता है, ये मैंने गंगानगर से मंगाई थी और ये मौसमी के पौधे देखिए कितनी पैदावार दे रहे हैं। मैं ऑर्गेनिक खेती करता हूँ।
कहीं आप
इस भुलावे में तो नहीं है कि आपके पौधे बहुत अच्छे चल रहे हैं, लेकिन वो बढ़वार सही नहीं है, इस बात का ध्यान रखिए। मैं एक पौधा और दिखाता हूँ आपको, चलिए।
किसान साथियों,
अब ये पेड़ को देखिए, इसमें जो ये नीचे की है हम सब हटा देंगे। ये वाली देखिए, ये शूट है, अभी मैं इसको काट कर दिखाता हूँ आपको। ये देखिए पूरी अच्छी तरह से ये शूट है, कहीं ऐसा ना हो कि ये आपके पौधे और चेक करते हैं। ये वाली देखिए, ये आज मैं पहली बार कर रहा हूँ, ये सब सही है, यहाँ पर ये भी ठीक है, इसमें कोई नहीं है। ये वाली जो है ये आपकी यहाँ पर सूट है, ये वाली, इसमें देखिए ये पूरी इस तरह से एक तरह से तिरछी वाली है, जो ट्रायंगल है ये वाली, और एक ये वाली, ये देखिए बाद में पत्ते बड़े हैं, कुछ खा लिए, लेकिन पूरी ट्रायंगल है। ये देखिए इसमें, ये देखिए ये ट्रायंगल है पूरी की पूरी। ये अब अच्छा पौधा है, ये चल रहा है, ये वाली इसमें से हटा देंगे इसमें, ये देखिए अब ये पौधा हमारा ठीक हो गया, इसको चलने दीजिए। हम इसमें अब थोड़ा सा खाद लगाएंगे इतनी दूर पर, पहले भी लगाया था, अब थोड़ा सा चूंकि सर्दी आ गई है तो इस टाइम अगर आप थोड़ा सा केमिकल खाद लगा देते हैं जो पौधे को स्वस्थ रखेगा, सा केमिकल लगा सकते हैं, जैसे 20-20 ग्राम आप डीएपी लगा दीजिए, 20 ग्राम, थोड़ा 20 ग्राम यूरिया लगा दीजिए, इतना बहुत।
इसमें थोड़ा थोड़ा थोड़ी गर्मी।
ये एक और पौधा है, इसमें देखिए एक मैं क्यों दिखा रहा हूँ इस तीसरे पौधे को, यहाँ से ये इसकी वो है, बड़े पत्ते हैं शुरू में, बाद में अच्छे हो गए, ये आपकी बड़। इसमें देखिए एक ये सूट है ये वाली, और एक ये इसकी जो शुरू में, अगर आपको ये ध्यान रखना है कि पौधों का जल्दी जल्दी निरीक्षण करना है शुरू में, ये देखिए ये सूट है हरे वाले, और थोड़े दिन बाद में इसको पहचानना मुश्किल हो जाएगा। किसान साथियों, ये थी एक मेरी प्रस्तुति कि मौसमी के पौधों की किस प्रकार सूट से रक्षा करें, सूट को पहचानें, उन्हें काटें और अपने पौधों को स्वस्थ रखें। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।